नमस्कत दोस्तों स्वागता है अपने kingdom लाणने तो इस वीडियो में मैं अपना इलिस्टीटर का जो तो इस वीडियो के आगे में continue करूंगा एक पाक टू वीडियो यह है तो इस वीडियो से में continue करने जा रहा हूँ illustrator का जो series tutorial part 2 तो चले में दिखा दो आओ इस वीडियो में जो हमने टूल के बारा में पहले वीडियो में बताया थे तो आगे आने वहले जो टूल्स है जो आप कैसे उस कर सकते illustrator में तो आपको दिखाते हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले एक बात ही कहना चाहूंगा अगर आप इस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राब करना ना भूलिए तो चले शुरू करता हूं तो वीडियो महीं है कि दिख सकते तो चले मैं अपना यह फटड़्य न्यू दौकेमेंट Cambridge ओपेन कर लेता हूं क yüzden दिख सकते तो चलिए मैं अपना जो फार्पन कर रहा हूं तिकुरू नुट करे थे लोत सब वेट करे । यह आप देख सकते हैं आर्ट बोट ओन है अगर आप लेना चाहते हैं एक दो तीन चार यह से स्कॉल करके यह से भी ले सकते है ठीक है आप डॉन करके इसका है इतना रखा और वीड इतना रखा ठीकि बिलेड के बाड़े में आपको बताये था पहला वाला विडियो में तो तो उस वीडियो के देखे तो हमने इसको क्रियेट पे क्लिक कर दिया एक नया सा पैनल ओपन होगा वेट करें आप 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 तो आभी हम इलिस्टेटर के जो पैनल पे है अभी इस डॉक्मेंस पैनल पर है तो यहां से मैं आपको शो करता हूं आपको बता दे यहां पर जो यह अब आपको बता दे यहां पर जो यह पर आप जो यह आप पर नहीं आप जो कालर यह आप जिसकी भी जो जो भी टूल से इसके उपर भाफ ले जाकर लेएा रखेंगे तो इसका जो ने में अपर शो करेगा ठीक और उसे राइट क्लिक कर से उस टूल के उपर जाके उस के अंदर जो भी और बी टूल से आपको दिखाए देगा ठीक है और करेंगे उसका पर ऑपनский यह पर open होगा यह पर भी open होगा आपको अगर इस तरह का नहीं दिख रहा है तो इन केज आपको ऐसा करना पड़ेगा पहले बीडियो में बताया था कि जैसे आप डिसेट एसेंशियल क्लासिक पर करें कि जैसे आपका जो अपने डिफॉल्स सेटिंग्स किये है अपने लिस् से क्लिक करके इसका जो फील कलार ही बन कर देता हूं और इसका ksi में रख रहा हूं दो और फस तक में रख रहा हूं और ऐका कीबोड का कुछ भी आउन करने का अफ़को करने की ज़ुरत है नहीं आःओ यासे आप क्लिक करके ऐसे ठाग करेंगे तो एक लाइन बरह लाइन असे बनेगा ठीक है तो अगर आप चा कुल करके भैक होता है मैं वह बैक कर रहा हो कंट्र、 जैट से तो इसके अंदर हैं सब्सक्राइब करेंगे ड्रैक में करेंगे स्ष्न काम करेगा ठेख ह अगा अगा है इसई अगर अपने जईसे टाइगए आहिका से अ आप ट्ट्राइक कर देखिए क्या सा ए ट्टूल काम कर रहाए किस मे're यह आंग काम करते हैं कि पर में हैं प्ल ow होता है लेक्टरम से एक बनता है तो देख सकते हैं यह पर शुरू आए इसका यह पर खतम हुआ है इसका शुरू कहा से हुआ है खतम कहा से पता नहीं ठीक है शुरू खतम बस एक ही है जो शुरू हाए वो खतम हुआ है तो तो अभी में इसको all को में select करके ऐसे direct selection टूल के मतद से नहीं है तो normal selection है direct selection इससे कहाता है यह selection tool है इसे कहाए जाता है selection tool इससे कहाए जाता है direct selection tool तो रॉसे click करके backspace या delete प्रेस कर तो को ऐसे डिलेट हो जाएगा तो आगे इसके अंदर है इस को कैसे का मिले सकते डिफेंट शेप के लिए आप इसे यूज करें करके इस तरह के शेप बन गया है तो इसको ऐसे आज मांण को स्कॉर करके बढ़ाएंगे तो इसका इसको आपके उपर prolis arqu करता है तो इस टाइप का ऐसे बनेगा ठीक है उसका जो टू पाट बन जाएगा ऐसे ऐसे और प्रेस करके से ड्रैक करेंगे इसी भी अब्जेट के ऊपर है पर अब लेते हैं तो शेट के ऊपर हैसे ऐसे होगा तो उसके बाद आता है रेक्टेंगल ग्रीट टूल ठीक है ऐसे आप क्लिक करके ड्रैक करें इस तरह से हमने जो स्ट्रोक लिए है तो उसके बढ़ाबार इस तरह का एक मतलब एक शेप में आ जाएगा इस तरह का शेप ठीक है तो इसका शेप का तो में इसका काला चैंज करका और भी कुछ बताना में जैसे में इसका कलराख है तो उसके जड़ोस तरफार कि बा priorities कट्वक स्ट्रोक में गाट दनफ ठीक है कि तो आपको बताना ज़रूर्य है इस वी काा मक्या है जैसे हम किसी ही हम अब्जू दे हमने इनिस को ड्रॉ किये है शेप को तो उसे अगर क्लिक रॉफ करेंगे तो यह से वो खतम हो जाएगा जैए आसे क्लिक करके ट्राक करेंगे यह फ्लाइड राइकन देखे भी तर्सक्राइगा एक रिसला और यह अगर क्लिक करके ऐसे माइनस बड़ा बटन क्लिक करें तो माइनस का काम दिखाने के लिए आपको एक दिखाना पड़ाएगा शेप रिजर का काम आपको दिखा दू इसमें दिखाई नहीं दे रहा है कि जासे इसमें प्लास का ऐसे ड्रैक करेंगे प्लास कर आइकन को शेप रिजर सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको दिखाता हूं इसका काम हूं जयंस में इसको में एक आपक्ट Chapter क्सक्ति करते हो तो फ्लाल में नहीं आप नहीं करूँगा पहले जैसा था यह तो तो यहां से मैं एक रेक्टेंगल लेकर ऐसे ज्रॉब कर रहा हूं इसके बाद इसे इसना इसा ड्रॉब किया ठीक है तो मेरा बताने का मुखसत है कि यह से हम दुनों को से लेट कर लें इसके बाद शेप शेप बिल्डर टूल में गया ठीक है इसके बाद यहां से हम अगर क्लिक करके ऐसे ड्रैक करेंगे तो यह पॉइंट एक साथ हो गया है ठीक है तो आगे में कंट्रॉल जर्से बैक होता हूं और इसमेर के इसके अंदर प्लास यह बतल रहा है इसका मतला भी जोइंद कर रहा है ठीक अगर क्लिक करेंगे ऐसे इसके साथ यह इसको जो पात है इसको डिल्येट करके थोड़ा इसके साथ बना देगा ठीक है तो यह इसका माइस में बदल देता हौश आइस का ऐकर Ce किबोड सो jilt p t e t brest करेंगे तो जैया से माइनस में बदल रहता है था अगर all press कर रहा हूं में एपने कीबोड में तो यह – माइनस में बदल गया है इसे क्लिक करकर ट्रैक करें तो यह देख सकते हैं इस से को डिलेट कर दिया है तो ऐसे में बताना चाहरा था कि जासे इस तरह से काम करता है शेब बिल्डर टूल तो इसको और भी तरीके से काम कर सकते हैं तो यहां पर बहुत सारे मतलब हम जो काम करते जैसे हमारा लाइन और उसके बाद इमें सब कुछ यह पर आप्शन अवेलेवेले पाथ पैंडर में जाता हूं तो अमरा अगर इस तरह का पाथ पैंडर एलाइन टैंसपोर्म जो भी है अगर नहीं दिखाए देता है तो हमें यहां से उन्डेस में जाके यहां से लाना पड़ेगा तो मैं फिर से सिलेक्शन टूल से करता है निस दोनों को से लेट कर रहा है से लेट करने के बाद इसका जो टो सेम एड़ेट कर देता हो भी करके बाद हमने इसके अंदर क्लिक किया जो भी इसका इसका मतलब क्या अंदर की को इस पहले आइकन के लिए गडिक करता हूं तो यह क्या हो रहा है इसमें अब देख सकते क्टे है कि कि इसका मतलब वे माइव समें हुकश है तो इतना है इसका हमारा कट गया है इस तरह का श olması बेड़र को आप करम में सकते हैं कि कि अनूसर को करना चाहते में तो मेरे इसके बाद पोलर ग्रीट पोलर गेट भी एक तरह का एक शेप है तो ऐसे क्लिक करके ड्राइक करें शीप्ट के साथ तो यह सिदा वनेगा ओके तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं इसका जो पॉपारिटी पैनल यहाँ पर उपन हुआ है उसके बाद मेट करता हूं कि इसका जो खीलक रशेक्स कर देता हूं ड्रीं ओके यह से में इतना इसका जो स्ट्रोब का कल अलवन है पर हले और इसका जो अपासिटी यहंत पर देख सकते थे 100 पर सट आप दिखा दे रहा है तो आहसे आप अपको नुषए हैसे ठीक करें ओके अगर आप इसको घटाएंगे तो इसका जो आप इसे देख नहीं पाएंगे ठीके यह पर्फिक दिखाए देगा के बाद आप उसी तरीके से अगर शेप बिल्ड टूल से आप चाहते कि जैसे कुछ इससा रहे और नहीं रहे तैसे क्लिक करके ड्रैक कर लें इतना इससा करабते के अगर इस तरह कहें टराएंगे तो तो उसके में जो वितर वहांने कम्वेट कर लिया इसके rekt Falls टूल डूचे ही होती है तो इस तरह से हो रहा है ऑप पॉल्टक्रेस का मतलब क्या है आप क्लिक करें ऐसे कितने इसके साइड में कितना साइड लेना चाहते अगर आप तीन साइड बनाते तो अशका रेडियस 50 रहेगा को क्लिक करें देखिए इसका सब्सक्राइब आगया जाता हूं और फिर से मैं एक रे ऐसे पॉलिगर्न लेके मैं दस इसको बना देता हूं ठीक है तेन पॉइंट आएगा इसके बाद इसको OK कर देता हूं ठीक है यह पर देख सकते हैं गिले एक दो तीन चार पाएच छे साथ आठ ने दस ठीक है इस तरीके से आप काम मेरे सकते तो इस तरह से क्लिकर कर ले इस टर हो गया है ठीक है इसका पील कलर आप जो भी चाहिए रख ले इसके बाद ठीक है और एक इस टार आप बना ले इसके अंदर आप अचाहते दोनों को सेलेक्शन को मिडल में आए तो इसको मैं जल्दी बता रहा हूं मुझे लग रहा है आप सब्सक्राइब कोशिश करें तो इसे क्लिक करें जैसे आप किसी भी औबजेट को में कैसे रखना है इसके में आपको बता दू इसको इस ऑबजेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् ब्लू वाला अनिशान ज्यादा मोटे से दिखाए देगा उसके बाद आप यहां पर एलाइंट में जाहिए अगर आपको एलाइंट में नहीं दिख रहा है आपके विंडोस पे मतलब जो इलिस्टेटर का स्वाप्टेर में तो आपको विंडोस पर जाना पड़ेगा उसके बात अब देख सकते हैं एलाइंट शिप्ट एप सेविन प्रेस करेंगे तो एलाइंट पर आ जाएगा तो एलाइन ऐसे आप उपन कर ले उसके बाद यहां से जो एलाइंट टू सिलेक्शन यहां पर क्लिक करके आपके उसके बाद होराजेंटर अलाइजन सेंटर कड़े इसके बाद कड़े वार्टिकल एलाइन सेंटर ओके आप देख से तो पूरा मिडल में आ गया है तो आप अगर चाहते किसे चांट्रोल टी से टीटेटेटर टांस्पर करने की ज़रूरत है नहीं पर ते इलिस टिटर में आप सर्फ उसके उपर क्लिक करेंगे तो इसका जो चैहित तो इसका स्लेक्शन तुल में बदल जाता है स्लेक्शन के राउंड सर्कल आ जाता इसके चाड़ियो था जात है कि जैसे इस पार्ट में वाइज नजरा हुम आ इसको में कर रहा हो कि वाइट की लिए मैं जारा हुम वाईट देद्याव ठीक हैं इस तरह का मैं एक से करना पड़ेगा तो इस तरह से आप डिजाइन कर सकते हैं ऐसे आप बना ले इसके बाद एक भी शेप है तो मैं इसे भी डिलेट कर देता हूं अलब इस पर आ रहा कि शेपट टूल कहीं शेपट टूल को के शेपट टूल को अंदेखर इसे पहले में बनाना चाहता तक एसे टूल तूल पेसिल किस तरह से काम करता है जैसे साथ हुआ है औक जैसे हम चाथे कि ऐसे लिख रहा है लो कि जाता हुं नूग form लिको इस तरह से ऑर लिख सकते हैं जो भी हम शेफ बणा रहे और सब एंकर प्वैंट में बना है वैंक्ट विक्तर थे मिट्राइज है तो आपको पता है जासे मैं बता दूँ जैसे पीन टूल का मैं शेप ख्छिक्सिब्लिटी स्मूट कर लेता डूबल क्लिक करके और कीफ सिलेक्टेट को आप करके कर लेता हूँ इसके बार में चाहता हो इसका जो तो को लेबल हो जाए इतना 12 पीटी और इसका जो फिल तो आगर आप चाहते जैसे इसका जो इस पाथ है यह पर जो कटा हुआ बना है ठीक है आप इसका पाथ को भी स्टेंस कर सकते हैं इसके बाद कॉर्णर पर क्लिक करके इसका जो कॉर्णर बदल सकते हैं इसके लिए सेलेक्शन करना जरूरी है पहले में इसका सेलेक्शन कर दे तूरान तोट हो डायए साथिलेक्शिन तूल के मतदद से इसके बाद से रिक्शन हो आई स्टोक पर हम क्लिक कर रहे अच्छा का नर में यहां से छِंश कर रहा है ओके सिलेक्शन अभी यह कंक्रिट है स्का बद कंट्रोल कर दाता हूं यह से इसका जो प्रॉब्लम क्या है ओके अब देख सकते हैं इसका कैप जो है यह पर पहले आसा था ठीक है इसका आप प्लास का इकन से इसका जूम तुल्ट से ओपन कर सकते हैं है यह से आप सेलेक्शन के मदद से अब किसी भी टूल में रहे हैं आप कीबोड में अगर प्रेस करते हैं तो आप अभी इस वाले जो लाइन हमने यह पर लिया है तो उसके बाद स्टॉक पर क्लिक कर उसके बाद इसका याप लाइन यह से आपके अनुसार आप नहीं से लग अब जाता रहेगा आप अगजाते इस तरह का एरो आइकान अपके यह पर नजर आए तो इसके में आप ऐसे चुने आप यह यह लगाए ठीक है इसका जो प्रेते आप चाहते की स्टरह से बने इस तरह से बने सकते तब ट्राइक करके देखिए इसके अंदर से बहुत सबस करते हैं तो आपको ट्राइक करके देखना चाहिए ओके तो यह पर देश्मूथ टूल है जैसे में बता दूश्मूथ टूल कैसे कम करते पहले में एक काम करता हूं यह से कुछ द्रॉब कर लेता हूं ठीक है करते है तो दिर्म पहले में स्पश्मूथ टूल यह क्रणा तो हमने इसको सिलेट कर लिया इस को आम इसको हमें सिलेक्शिन ग्रीजा और तो उसके बाद आता है स्मूथ तुल्त इस पूट क्या काम करतेAh सब्सक्राइब प्रतिक्स भी सास्थ इसको देख सकते हैं पर जो परन रहा था तो है स्मूथ ली refract मुत यहां पर राउंड़ रहा है तो है से ब़ो क्लिक करके दिखाता ऌको यहां से कलिक्लिक कर रहा है को फात के उपर जैका करना पाई गरे के इसका पाथ का समूठ भहर है समें कि कर देखिए इसको भी में इसकर दिखाता हूं ऐसे इसका पात के उपर जाके सब्सक्राइब करें तो यह स्मूथ कर देगा अपका पाद को किके आपको कॉनर कुछ कि मुक्राइब अच्छा तो इस तरह कर से मतलब एपाथ सौरी इस मूथ काम करता है अभी बताओं का पार्थ इजर्टूल आपको कैसे काम में ले सकते तो इसके वरन आपको बता रहा हूं तो मैं अपना जो सेलेक्शन टूल से में सभी को में स्ट्रेक्ट करके सेटा देखा दा हूं इसके बाद हम आते हैं कि लाइन टूल में लेता हूं में लाइन टूल कहा गया में लाइन टूल तो मैं चाहता हूं कि मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूं इसका बाद इसे जो किया इसके बाद इसे जो किया तो ड्रॉ करने से पहले चीज़ को दिखाना चाहता हूं तो मैं कर रहा हूं दिखाए नहीं दे रहे क्योंकि इसका जो फिल कलर ओप है ठीक है अभी मैं करूंगा ड्रॉ तो यह दिखाए दे रहा हैं ठीक है इस तरह से ड्रॉ किया है इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टूल है पाति रिजट टूल पाद रिजट टूल को दिखाने के लिए बैसिकली यह अप्शन साही रहता तो मैं एक एलिप्स रेक्टेंगल टूल लेया है इसके बाद हमें करना है आना है आपके पात रिजट करना है तो जितने हैसे हमने इसको करएंगे ले जाकर इसका पात गाईव तरह के हैं आपने च्छोटा करके दिखाता हूं जीता भी जाले ले जाके आप ऐसे उसके उपर रखेंगे इसको अगर ड्रैक करेंगे उसका पाथ गाय भूने लेगेगा ठीक है इस तरुके से आप पाथ रिजेट तूल के मदद से आप किसी भी लाइन पाथ इसे डिलेट कर सकते हैं जो भी हमने शेप को डिलेट करना चाहेंगे तो इसके लिए हमें सबसे जरूरी काम यह बनता है कि जाएसे उसका शेप को सेलेक्शन पहले करना पड़ेगा ताकि जाके हमारा आगे उसका जो डिलेट हो पाएगा तो अभी मैं इसको भी डिलेट कर देता आश्यकरता आप करता है तो नेक्स साथ मेरा जॉइंट को दिखाने के लिए एक काम कर रहा ह। ऐसे में लाइन एक लिया दूसरे लाइन ले तिसरे लाइन ले लिया दूलाइन काफी है और इसका जौइंट एले एक सा तो हमने इसको इस धोनों को से्लेट कर लिए तो आभी जॉइंट गोंद से मैं इसको सेंट करके दिखा हूँ आप जुए तो लिए पर इस क्लिक कर करें स्लेट ऐसे इसका और सिकहें जायन हो गया है ठीक है अगर मैं चाहता हूँ कि सहसे इस को भी जॉइंट कर दो इस तरlic आ serait हैं ऐसे आपको फिर सैंदा पड़ेगा और जुइन तूल में आसे लेट करके आसे करें लिपकरने से बाइट तो इसके बाइग करें तो इसको सिलेक्शन हो गई है ठीक है तो इसे क्लिक करकर र meaning करें पैसे प्सक्रूथ हो गया है इस तरीख से आप यसे से ग्सवां सब्सक्राइब कॉनसे तूल बंग रहा है एजर टूल एक चीज़स टूल और नाइफ टूल तूल तो इसके बार में नहीं बतात्त हुआ मैं अभी एक रोटेशन पें बताता हूँ यह बहुत से मज़धादर सा एप इसका यूज मैं दिख़ा रहा हूं । टिक तो इसे दिखाने के लिए मैं इक काम कर दो हूं प्रैलिफ्स करलर कर यह था क Конिश कर लेता हूं स्थार कर देता हो आप ख्यात हूं तो आइकन अब दीक रही है दिति करें गाँ जघ्ण치가 मेड पुसिशन से कलिक करें आप यहासे पर to जी बाद गाया है यहाँ पर ल्ड़ करेंगे अभी तो इसकी डिल्पोइंट रहेगा इसकी ब्रुष कर बढ़ाभा चारी वरोड़ से इसका इस तरह सब्सक्राइब अभी कंट्रोल डी प्रेस्ट करें इतने वर कंट्रोल डी प्रेस्ट करें उसी के अकोर्डिंग यह इतना हिस्टा के इसको फैलता चले जाएगा तब आप दूसे कह सकते फूल भी कह सकते किस तरह की आइकन बन रहा है तो मैं चाहता फिर से एक इसका अंदर यह आि दो बनाया कर घिक उऔर संदर थे निटेना चाहता हूं एक टван मैंनेसं बना लिया अ ज़्लो फैन यह सबना सबिनीव छोटा सा सबना रहा हूआ जाने कि हाय हम भी अ तो इसके बाद रख लेता हूं पूजिशन का है ऑग रख लिया इसके बाद इसे जैकर किस तरह से बना लिया फूर्ट्रोल डी प्रेस करें किस तरह से आने लगेगा ठीक है तो अभी एक काम कर रहो अगर आप चाहते किसमें भी एक काम हो जाए इसका जो कालर है अगर आप जाते है इसका अलर्मी कर लेता हूं वाइट ओके वाइट करने से तो इसका गाय भी भी हो जा रहा है ठीक है तो मैं चाहता हो जोड़े टूल से इसको कि स्लेक करके यह से मीड पूजिशन पर रखना चाहंगा और इसके बाद से रूटेट करके यहां से देना चाहंगा और सब्सक्राइब करता है तरह सब्सक्राइब कर लेता हूं तो आभी देख सकते कितना रंग रंगी ना चीज बन गया है पता रहे नहीं क्या है सब्सक्राइब करके डी प्रेस कर रहा हूं कंट्रोल बी से डी सेलेक्शन मतलब डिलेट हो रहा है तो अभी अभी इसमें और एक टूल है मैं और एक टूल के यूज से इस वीडियो में देखाना चाहूंगा लगता है कि जैसे हमारा पार्ट टू के सिरीज भी कंप्लिट नह मुझे बताना पड़ेगा कि जैसे युलिस्टेटर को पूरा क्प्लिट करना पड़ेगा आप हमारा वीडियो ध्यान से देखिया एंट मैं अपने मैं कोशिश करूंगा कि जैसे आपको बता ठीक तरह से किस तरह से आप ऐसे काम में ले सकते तो मेरे वीडियो से सीखे और एक तुल के बढ़ने आपको बता देता हूं आप यह से जैसे में काम कर रहा हूं में एक लेता पेंसिल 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 यह से पेंसिल में ले रहा हूं तो पेंसिल से में क्या करके रहा हूं कि जैसे में ड्रॉ कर रहा हूं जो करना के से पहले इसका स्मूथ में कर लेता हूं तो मैं करता हूं लिखता हूं एस लोग श्त्रो करना पढ़ते हैं जिसके लिए मीश का जब कर लिशह आप कर लेता इस ट्रोक को हमें यह अबेंड कर लेता यूश्य चूक मेरे रहा हूं लो जैसे थे कर रहा है ऑब कर लोय कर रहा हूं है य Kind that you see exp alarm नहें रखो हां अबने ड्रफ दो जैसे टॉ कर रहा हूं जैसे में ट्रोख रहा है यह कोयर को सक्षिसओं संद्स आशे सब那么 इसके बाद यहां आकर यह से पाथ के अंदर कई कर के ऐसे congressional करें कि तु देख सकते हैं किस की बन रहे हैं तो अगर में इसका जो आ स्थरोक कालर में इसका अगर वाइट कर तो आपका समझ में आ गर भीतर क्या मैं बना रहा हूं किया बन रहा है तो कि है आप अगर आप ऐसे क्लिक करके इसके पाथ को पर ऐसे ज्रैक करेंगे तो इस तरह के शेप बन रहे अगर आप इस पात को लेकर इहाल लाना चाहते तो इस तरह का भी बन सकता है ठीक है अब जिदर लेना जाए ले जाना चाहते अब जाए उधर ले जाए सकते कि आप किस तरह से काम में देखें ऐसे तो आप काम लेसे तो आशा करता हूं कि आपको जितने भी हमनी टूल्स के बारे में इस वीडियो बताया आपको उतना समझ में आया है तो और जिसके आपको बढ़ा में बता दू इसमें जितना बोलो कि यह कम पर रहे कि जैसे इस वीडियो बहुत चोटी बन रहे कि इसको बताने के लिए तो तो इस पर देश सकते हैं पर जो ऑप्षन एक कलर कह जाता है कालर पैनल यहां पर जो है कह जाते इसको गेडियंट अगर आप किसी भी जैसे एक शेप को आप यहां पर ड्रॉ कर रहा है जैसे एक रेक्टेंगल अपने ड्रॉ किया लिस्ट इटर पर इसका फिल कलर ब्लाक रखा अगर आप चाहते कि अगर इसके उपर ग्रेडियंस लगाना तो इसके लिए इस बाइकन पर आप क्लिक और कि यहां पर क्लिक करें आपको ग्रेडियंट वह आपको प्रेस करेंगे अपने כई दो अगर और बडलना तो इसके बाद क्लिक करें और से फिए आलो रहर किक करें अगाच अभी शबी हैसे इससे के क्लर मात इ Something अब ऐसे क्लिक करें डब्ल जाते में चाहते कि इसको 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 क्लिक करके ड्रक करें आप कितने इस चैनल को फेलाना चाहते तो आगे है पर क्लिक करने के बाद वहाँ कंवेशन दिता है कि यह सह आप टालर पिक करें यह से क्लिक करके है सब कलर पिक कर सकते हैं ठीक है जैसे जो भी कलर अपना चाहते अपर पद जोकिस यह माई के मूट पर अभी छे कविनेशन से तो आपको पता है तो आपको पता है तो आपको पता लगए ग्रेडियंट है यह नन है आप अगर कुछ भी नहीं रखना चाहते है तो इस बहुत क्लिक करेंगे तो इस पर रख सकता है यह जो है एक आई ड्रॉपर कलर टूल है जैसे हमने जो भी आपर कुछ यहां से कलर रख रहे है ठीक है कलर को देखाने पर लिए आप एक और चीज भी दिखाना चाह हुं तरहीं होतार चाहिए जैसे क्लिक करेंगे इसका च्राइब आपन कर लें सुआचेश सकते जितने भी यह आप्षण आपको ऑफ लोलहव है नहीं तो यहां पर.. अगर आपको काम रहे हैं जैसे इस तरह काम कर रहे हैं जो बहुत आसानी होगा आपको अलर शिलेक्ष्षिं के लिए तो और भी बताने के लिए इस टीटिरल तो है उपलग में नहीं कर पाऊंगा तो अश्चर करता हो जो भी बताया हमने इस वीडियो में आपको समझ में आ गया है तो मैं चाहता हूं कि आप अपना रिस्पॉंस हमें दे आपको इस वीडियो कैसा लगा आपको किस तरह कर से ब मालूम पड़ेगा किस तरह सबको समझाए जाए जो आपको नहीं आता है तो मैं उस रिलेटेट में वीडियो आपने आगे आने वाले क्लास में तयार करूं तो मैं फिर मिलूंगा अगले किसी और क्लास में आप इसका जो कंटिन्यू क्लास में रखूंगा यह पार्ट कुछ एफ्रिक्ट के अंदर विंडो सिलेक्ट बहुत कुछ से तो मेरे वीडियो में कहना चाहूंगा और एक बात अगर मेरे इस वीडियो अच्छा लग रहा आपको तो प्लेश सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आगे बढ़ाने के लिए मदद क करें और लाइक करें मेरे वीडियो अच्छे लगता है तो कामेंट जरूर करें कपको किस टाइप का कैसे आसानी होगा समझने के लिए बाहर में बता रहा हो तो अशा करता हो कि जैसे आपको इस वीडियो से कुछ फाइदा हुआ होंगे तो फिर मिलते आगले वीडियो में तब तक के लिए खुश रहे हैं बाई